अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में साथियों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है वो क्रिमिनल कोर्ट की तरफ से आ रही है। तो साथियों, कुवैत में आए दिन नए नए क्राइम्स वगैरह होते रहते हैं। तो कुवैत में अभी कुछ दिन पहले ही एक महिला को वहां पे गिरफ्तार किया गया था। दोस्तों, गिरफ्तार करने का वजह यह था कि उसे आइडेंटिटी का मिसयूज़ करने का उस पर आरोप था। यानी दोस्तों, कुछ लोगों की तरफ से यह आरोप लगाया गया था कि उसके आइडेंटिटी को बैंक में किसी तरह इस्तेमाल करके लगभग एक लाख केडी का उन्होंने धोखाधड़ी की है, जिसके बाद उस उस महिला को गिरफ्तार किया गया था। दोस्तों, महिला जो है वो कुवैती नागरिक ही हैं। तो फाइनली दोस्तों, केस काफ़ी दिन चलने के बाद उसका जुर्म जो है वो साबित हुआ और जुर्म साबित होने के बाद उस महिला को कुवैत क्रिमिनल कोर्ट के तरफ से पंद्रह सालों की सज़ा दोस्तों सुनाई गई है। तो साथियों, कुवैत की ये वहीं की कुवैती महिला है। बहुत सारे केस इस पे मतलब इसको लगाया गया था दोस्तों, ट्रैवल बैन भी इस पे लगाया गया था। तो फिलहाल साथियों उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार करने के साथ साथ उन पर कानूनी कार्रवाई की जा रही है और उसे जेल भी जेल की सज़ा सुना दी गई। अगली जो खबर है साथियों, public authority of man power की तरफ से आ रही है। तो public authority of man power की तरफ से और एमओएच यानी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से एक दोस्तों ज्वाइंट कैंपेन चलाया गया। जितनी भी कुवैत में ड्रग स्टोर यानी साथियों जितने भी वहाँ पे मेडिकल वगैरह है, मेडिकल स्टोर है, ड्रग स्टोर है, जो भी इसे आप समझते हो, तो उन सभी दुकानों में चेकिंग किया गया। चेकिंग के दौरान एक डॉक्टर को अरेस्ट किया गया जो कि लेबनान का रहने वाला है। वो इलीगल तरीके तो दोस्तों वो ड्रग्स को वो बेचता था। यानी साथियों जो दवाइयाँ होती हैं, हो सकता है बहुत सारी दवाइयाँ इलीगल भी होती है या नशीली पदार्थ वाली दवाइयाँ होती, तो उन सब दवाइयों को वो बेचता था काफ़ी दिनों से। फिलहाल साथियों लेबनान डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार करने के साथ साथ उन पर कानूनी कार्रवाई करके उनको जेल भी जानी पड़ सकती है। अगली जो खबर है साथियों, public authority of man power की तरफ से ये भी आ रही है और मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से आ रही है। तो ministry of interior public authority man power की तरफ से ज्वाइंट कैंपेन चलाया गया। कैंपेन के दौरान सलमी एरिया में 127 एक्सपर्ट को दोस्तों गिरफ्तार किया गया है। उनमें से साथियों तिरानवे वर्कर को गिरफ्तार किया गया है आर्टिकल नंबर 18 वीजा के वॉयलेशन के तहत। उन्नीस वर्कर उन्नीस उन्नीस वर्कर को गिरफ्तार किया गया आर्टिकल नंबर 20 वॉयलेशन के तहत। अब 15 लोगों को गिरफ्तार किया गया आइडेंटिफाई ऑब्सकॉन्डिंग वर्कर। तो कुल मिला के एक लोगों को गिरफ्तार किया गया है। सब पर कानूनी कार्रवाई करके साथियों सभी को डिपोर्ट कर दिया जाएगा। अगली जो खबर है साथियों वो भी बहुत ही बड़ी खबर है साथियों। आप लोगों को जैसा कि पता होगा कि आज अभी एशिया कप मैच चल रहा है तो दोस्तों एशिया कप में पाकिस्तान जो है वो पूरी तरह से बाहर ही हो चुका था, पर दोस्तों ऊपर वाला यदि चाह ले तो किसी को भी जिता सकता है और किसी को भी हरा सकता है। तो साथियों पाकिस्तान जो है सेमीफाइनल में एशिया कप में वो पहुंच चुका है। तो इस बार दोस्तों इंडिया, पाकिस्तान, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड जो है वो सेमीफाइनल में पहुंचा है। जहां तक मुझे लगता है कि न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच में सेमीफाइनल मैच खेला जाएगा और इंग्लैंड और न्यूजीलैंड और इंडिया के बीच में सेमीफाइनल मैच खेला जाने वाला है। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो आ रही Amiri hospital to be headquarter of toxicology centre. दोस्तों क, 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 कुवैत में जो आमिरी हॉस्पिटल है वहां उसको हेडक्वार्टर बनाया गया है टैक्सोलॉजी सेंटर को लेकर। तो साथियों टॉक्सोलॉजी सेंटर जो क्या होता है इसके बारे में मुझे भी कंफर्म पता नहीं है, तो यदि आपको इसके बारे में जानते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी। कोई भी मन में आपके सवाल हो, कोई जानकारी चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं कोशिश करूंगा आप लोगों का सवालों का जवाब देने के लिए। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।